हेलो एवरीवन, exam warrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Rukmini Publication के प्रैक्टिस सेट को आगे बढ़ाते हुए आज की इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर आठ के प्रश्नों को देखेंगे। इसके पहले की वीडियो में सात प्रैक्टिस सेट को कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इसका प्लेलिस्ट बना है, वहाँ पे जाकर सारी वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें हम लोग GK/GS के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय कृषक वर्ग का प्रथम आम विद्रोह कहा जा सकता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसे भारतीय कृषक वर्ग यानी किसान वर्ग का प्रथम आम विद्रोह कहा जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बंगाल का नील विद्रोह। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नील विद्रोह कब हुआ था? तो अठारह सौ उनसठ साठ में नील विद्रोह हुआ था। और कहां पे हुआ था? तो बंगाल में हुआ था। और इसका नेतृत्व किसने किया था? इंपॉर्टेंट है। नील विद्रोह का नेतृत्व दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास ने किया था। नील विद्रोह का नेतृत्व दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास ने किया था। और यह पहला सफल किसान आंदोलन था। ठीक है, नील विद्रोह पहला सफल किसान आंदोलन था, इसको भी ध्यान रखिएगा। और इस पर आधारित एक नाटक है, कौन सा, उसका नाम क्या है? तो नील दर्पण। नील दर्पण ये पूछा जाता है किस पर आधारित है ये, तो नील विद्रोह पर आधारित है। और इसके लेखक कौन है? तो दीन बंधु मित्र। दीन बंधु मित्र का नाटक है ये नील दर्पण, और ये नील विद्रोह पर आधारित है। ठीक है, नेक्स्ट है, किस वर्ष में तत्कालीन सम्राट जॉर्ज पंचम ने दिल्ली को आधिकारिक रूप से ब्रिटिश भारत की राजधानी घोषित किया था? सभी को पता होगा और इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। किस वर्ष में तत्कालीन सम्राट जॉर्ज पंचम ने दिल्ली को आधिकारिक रूप से ब्रिटिश भारत की राजधानी घोषित किया था? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1911 के दिल्ली दरबार में इसकी घोषणा की गई थी। ठीक है, और एक प्रश्न पूछा जाता है कि 1911 के समय भारत का वायसराय कौन था? तो उस समय भारत का वायसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय उस समय भारत का वायसराय था। नेक्स्ट है, गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? निम्नलिखित में से किस धार्मिक ग्रंथ को गांधी जी ने माता कहा था? तो ऑप्शन सी भगवत गीता को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन किस सन में हुआ था? भारत की पार्लियामेंट यानी संसद का उद्घाटन किस सन में हुआ था? ये पुराने वाले संसद की बात हो रही है इसमें, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1927 में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, इसकी आधारशिला कब रखी गई थी? तो 12 फरवरी 12 फरवरी 1921 को इसकी आधारशिला रखी गई थी। किसने रखा था? तो ड्यूक ऑफ कनॉट ने इसकी आधारशिला रखी थी। और इसका उद्घाटन किसने किया था? तो 18 जनवरी 18 जनवरी 1927 को इसका उद्घाटन किसने किया था? तो लॉर्ड इरविन ने इसका उद्घाटन किया था। उस समय लॉर्ड इरविन भारत का वायसराय था। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो नई संसद बनी है इसका उद्घाटन कब हुआ था, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है, भारत में स्वराज आंदोलन शुरू किया गया था। भारत में स्वराज आंदोलन शुरू किया गया था किसके द्वारा? तो ऑप्शन सी मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं स्वराज पार्टी की, तो स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था, यानी स्थापना कब हुई थी स्वराज पार्टी की? तो 1 जनवरी 1923 को स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। किसने किया था? मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने इसकी स्थापना की थी। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो चितरंजन दास इसके अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने 1943 में सुभाष चंद्र बोस को सिंगापुर में आईएनए बनाने में सहायता की? निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने 1943 में सुभाष चंद्र बोस को सिंगापुर में आईएनए बनाने में सहायता की? तो option B captain Mohan Singh ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इनमें से कौन अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक नहीं थे? इनमें से कौन भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक नहीं थे? तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद अली जिन्ना नहीं थे। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 1906 में इसकी स्थापना हुई थी। किसने किया था? तो आगा खान और नवाब सलीमुल्लाह खान ने। नेक्स्ट है, पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है? तो ऑप्शन ए स्वामी दयानंद सरस्वती की पुस्तक है सत्यार्थ प्रकाश। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करते हैं, इन्होंने किसकी स्थापना किया था? तो 1875 में आर्य समाज की इन्होंने स्थापना किया था। और किसका नारा दिया था? तो वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। और एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, इन्होंने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है, सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। नेक्स्ट है, हाथ काती खादी के वस्त्रों में 1877 में शाही दरबार में कौन सम्मिलित हुआ? हाथ काती खादी के वस्त्रों में 1877 में शाही दरबार में कौन सम्मिलित हुआ था? तो option B Ganesh Vasudev Joshi, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दोस्त मोहम्मद खान के खिलाफ 1838 में हुई त्रिपक्षीय संधि पर किस किस ने हस्ताक्षर किए थे? दोस्त मोहम्मद खान के खिलाफ 1838 में हुई त्रिपक्षीय संधि पर किस किस ने हस्ताक्षर किए थे? तो लॉर्ड ऑकलैंड, महाराजा रणजीत सिंह और कौन? शाह शुजा। किसमें है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड ऑकलैंड, महाराजा रणजीत सिंह और शाह शुजा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत सहकारी समिति को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? निम्न में से किस संविधान संशोधन के तहत सहकारी समिति को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? इंपॉर्टेंट है ये, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्तानवा संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये सत्तानवे नंबर का जो संविधान संशोधन हुआ था ये कब हुआ था? तो 2011 में हुआ था और इसके द्वारा जो है 19 ग जोड़ा गया था और 43 खा जोड़ा गया था। ये क्या है, इसमें सहकारी समितियों की बात कही गई है। नेक्स्ट है, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार करने का विशेषाधिकार दिया गया था। इंपॉर्टेंट है, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार करने का विशेषाधिकार दिया गया था। कब दिया गया था? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1717 में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1717 में। और किसने दिया था? तो मुगल सम्राट फर्रुखसियर ने दिया था। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, 1947 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। 1947 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो option A J B Kripalani, option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे भी प्रश्न पूछा जाता है कि भारत की आजादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी थे। ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, 1937 में कांग्रेस मंत्रिमंडल कितने प्रांतों में बने? 1937 में कांग्रेस मंत्रिमंडल कितने प्रांतों में बनी थी? मैंने बताया था 8 प्रांतों में, ऑप्शन सी 8 प्रांत। नेक्स्ट है, 1917 में महात्मा गांधी ने दमनकारी बगान व्यवस्था के खिलाफ किसानों को संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए डैश का दौरा किया। 1917 में महात्मा गांधी ने दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों को संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए कहाँ का दौरा किया था? तो चंपारण का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चंपारण। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? तो 1917 में हुआ था। और ये किस पद्धति के विरोध में हुआ था? तो तीन कठिया पद्धति के विरोध में यह हुआ था। और किसके बुलावे पर महात्मा गांधी जी वहां पर गए थे? तो राजकुमार शुक्ल के बुलावे पर महात्मा गांधी जी चंपारण गए थे। नेक्स्ट है, निम्न में कौन दुनिया में सबसे बड़ा नदी द्वीप है? निम्न में कौन दुनिया में सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो माजुली द्वीप है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, माजुली द्वीप। और ये कहां पर है? तो अस, असम में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका निर्माण किस नदी के द्वारा होता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा। नेक्स्ट है, समुद्र के पानी का घनत्व किस प्रकार बढ़ता जाता है? समुद्र के पानी का घनत्व किस प्रकार बढ़ता जाता है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, गहराई व खारापन दोनों में वृद्धि होते। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, गहराई व खारापन दोनों में वृद्धि होता है तो पानी का घनत्व भी क्या होता है? बढ़ता है। नेक्स्ट है, उत्तर ध्रुवीय वृत्त से भूमध्य रेखा तक जाने के लिए किसी व्यक्ति को बायोम के किस क्रम से गुजरना होगा? उत्तर ध्रुवीय वृत्त से भूमध्य रेखा, ये आपका क्या है? भूमध्य रेखा, ये आपका ध्रुव है। यहां से करा है उत्तर वृत्तीय ध्रुव से भूमध्य रेखा तक जाने पर कौन से बायोम पड़ेंगे? तो पहले आपका क्या पड़ेगा? तो सबसे पहले टुंड्रा पड़ेगा, उसके बाद क्या पड़ेगा? टैगा पड़ेगा, फिर समशीतोष्ण वन, उसके बाद उष्णकटिबंधीय वर्षावन। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, टुंड्रा, टैगा, समशीतोष्ण वन, उसके बाद उष्णकटिबंधीय वन। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? कौन सा महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? तो सबसे बड़ा कौन सा महाद्वीप है? एशिया महाद्वीप है, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। एशिया के बाद कौन सा है? तो उसके बाद आपका अफ्रीका का नंबर आता है, उसके बाद कौन? तो उत्तर अमेरिका, फिर उसके बाद दक्षिण अमेरिका है। तो ऑप्शन में अफ्रीका है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, टार्नेडो बहुत प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो उठते हैं। टार्नेडो क्या है? ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है और ये कहां पर उठता है? तो कैरेबियन सागर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, कैरेबियन सागर में। ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक है आपका हरिकेन, हरिकेन ये भी क्या है आपका? उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। और ये कहाँ पे होता है? तो अटलांटिक या पूर्व प्रशांत महासागर में यह होता है। अमेरिका में इसे पूछा जाता है कि अमेरिका में क्या कहा जाता है इसे? हरिकेन कहा जाता है। टाइफून कहाँ पे आता है? टाइफून कहाँ कहा जाता है? तो जापान में कहा जाता है इसे, और ये प्रशांत महासागर में आता है। जो आपका चक्रवात होता है ये आपका भारत में कहा जाता है साइक्लोन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शीत मरुस्थल है? कौन सा शीत मरुस्थल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Patagonia. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा पेंटागोनिया। और कहाँ पे ये? तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, एक प्रश्न और पूछा जाता है कि सबसे शुष्क मरुस्थल कौन सा है? सबसे शुष्क मरुस्थल आटाकामा मरुस्थल है। ठीक है, आटाकामा मरुस्थल सबसे शुष्क मरुस्थल है, ये भी दक्षिण अमेरिका में है। एक प्रश्न और, सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल है। सहारा मरुस्थल सबसे बड़ा मरुस्थल है और ये कहाँ पे है? तो ये अफ्रीका महाद्वीप में है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी भारत की सबसे ऊंची चोटी है? इनमें से पूछ रहा है भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? तो कंचनजंगा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। और ये कहाँ पे है ये? तो सिक्किम में है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो आठ हजार पांच सौ छियासी मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट है, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? सूर्य और पृथ्वी, सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो आता है आपका सूर्य ग्रहण के दिन। ऑप्शन बी सूर्य ग्रहण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, चंद्र ग्रहण कब होता है? जब सूर्य, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच क्या आ जाता है? पृथ्वी, तो क्या होता है आपका? चंद्र ग्रहण होता है। ठीक है, ये दोनों ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, राणा प्रताप सागर बांध का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर है ये? तो ऑप्शन बी चंबल नदी पर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चंबल नदी पर और कौन सा बांध है? तो जवाहर सागर बांध भी चंबल नदी पर है। ठीक है, जवाहर सागर बांध और गांधी सागर बांध भी चंबल नदी पर है, इसको भी ध्यान रखिएगा। नर्मदा नदी की बात करते हैं, इस पर कौन सा बांध है? तो सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर है। ठीक है, सरदार सरोवर। सतलज नदी की बात करते हैं, इस पर कौन सा बांध है? तो भाखड़ा नांगल बांध किस पर है? तो सतलज नदी पर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से ढका हुआ है? तो ऑप्शन सी पश्चिमी घाट, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पे पाए जाते हैं? तो पश्चिमी घाट पे पाए जाते हैं। और कहाँ पे पाया जाता है? तो उत्तर पूर्वी भारत में, जैसे आपका असम, मेघालय, मणिपुर, यहाँ सब पाया जाता है। अंडमान निकोबार में पाया जाता है। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल पर जाके देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, मिलान करना है, देखते हैं। पहला है विधानता नए राज्य को शामिल करना, नए राज्यों को शामिल करना किस आर्टिकल में है ये? तो आर्टिकल आपका दो हो गया। समता का अधिकार आर्टिकल चौदह में है। गिरफ्तारी और निषेध के संरक्षण ये किसमें है? आर्टिकल बाईस में है। राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार ये किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल एक सौ ग्यारह में है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार क्या है? पहला है आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं, बिल्कुल सही है, यही आपका क्या है, पहला सही है। मौलिक अधिकार जो है आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाए। लेकिन ध्यान रखिएगा दो आर्टिकल नहीं किए जा सकते, कौन कौन से? तो आपका आर्टिकल बीस और इक्कीस। ठीक है, नेक्स्ट है संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया क्यों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था, इसलिए ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हमारा संविधान जो है कब बनकर तैयार हो गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसे पूरी तरह से लागू कब किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को इसे पूरी तरह से लागू किया गया था। क्यों लागू किया गया था 26 तारीख को? क्योंकि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है निम्न में से कौन गणतंत्र भारत के प्रथम संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बने? निम्न में से कौन गणतंत्र भारत के प्रथम संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बने? गणतंत्र मतलब जब हमारा संविधान लागू हुआ उसके बाद संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन बने? तो option A Aryan Banerjee, option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर पूछा जाए यूपीएससी के पहले अध्यक्ष कौन थे तो sir Ross Barker, sir Ross Barker UPSC के पहले अध्यक्ष थे, 1926 में ये बने थे। और पूछा जाए कि स्वतंत्रता के बाद यूपीएससी के अध्यक्ष कौन थे? तो H K Kripalani, H K Kripalani स्वतंत्रता के बाद यूपीएससी के अध्यक्ष थे। और गणतंत्र बनने के बाद तो आर्यन बनर्जी। तीनों ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है भारत द्वारा अंगीकृत संघीय सरकार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? भारत द्वारा अंगीकृत संघीय सरकार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो ऑप्शन सी, संविधान द्वारा केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में किन शब्दों को नहीं जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा प्रस्तावना में कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया था? तो ऑप्शन बी, गुट निरपेक्ष। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीन शब्द जोड़े गए थे, कौन कौन से? पंथ निरपेक्ष, अखंडता और समाजवादी। तीन शब्द जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग किस अनुच्छेद में किया गया? भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग किस अनुच्छेद में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद वन में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें कहा गया भारत क्या है? राज्यों का संघ है। नेक्स्ट है, निम्नोक्त समादेशों में से कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है? किस किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए क्या जारी किया जाता है? कौन सा राइट? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? सी, अधिकार परीक्षा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट किस आर्टिकल के तहत रिट जारी करता है? तो आर्टिकल 32 और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत। नेक्स्ट, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनाव आयोग को संसद और राज्य विधान सभाओं के चुनाव का पर्यवेक्षण करने की शक्ति देता है? भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनाव आयोग को संसद और राज्य विधानसभाओं के चुनाव का पर्यवेक्षण का करने की शक्ति देता है? तो आर्टिकल हो जाएगा आपका 324, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अधिनियम के तहत भारत में लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष संस्था का उद्भव हुआ? निम्न में से किस अधिनियम के तहत भारत में लोकसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष संस्था का उद्भव हुआ? तो भारत सरकार अधिनियम 1919, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निःशुल्क शिक्षा का अधिकार कुछ सीमाओं के अंतर्गत। निःशुल्क शिक्षा का अधिकार कुछ सीमाओं के अंतर्गत, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, मौलिक अधिकार के रूप में गारंटी। निःशुल्क शिक्षा का अधिकार क्या है? तो ये मूल अधिकार है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसे मूल अधिकार कब बनाया गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। और किस आर्टिकल में ये शिक्षा का अधिकार? तो आर्टिकल 21 ए में है ये, ठीक है, आर्टिकल 21 ए में है। और ये क्या है? ये मूल अधिकार है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति प्रदान की गई? राज्यपाल का पूछ रहा है यहाँ पे, राष्ट्रपति का नहीं, राज्यपाल का क्षमादान शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो आर्टिकल 161 में है। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियां किस में है, तो आर्टिकल 72 में है, और आर्टिकल 61 में क्या है, तो इस पे महाभियोग है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत के उस स्थान का नाम बताइए जहां शून्य मील का पत्थर देखा जा सकता है जिसमें बलुआ पत्थर से बने चार घोड़ों युक्त एक स्तंभ की आकृति बनी हुई है। भारत के उस स्थान का नाम बताइए जहां शून्य मील का पत्थर देखा जा सकता है जिसमें बलुआ पत्थर से बने चार घोड़ों युक्त स्तंभ की आकृति बनी हुई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Nagpur, option A. Next, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का वित्तीयन किसके द्वारा किया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय कोष का वित्तीयन यानी आईएमएफ का वित्तीयन किसके द्वारा? तो सदस्य देशों के द्वारा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आईएमएफ की बात करते हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट, बेरोजगारी व मुद्रास्फीति की संयुक्त घटक कहलाती है। बेरोजगारी व मुद्रास्फीति की संयुक्त घटक क्या कहलाती है? तो स्टैगफ्लेशन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बैंक दर को बढ़ाने का प्रभाव कम हो जाएगा यदि, बैंक दर को बढ़ाने का प्रभाव कम हो जाएगा यदि, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यदि सीआरआर कम कर दिया जाए तब, ऑप्शन सी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्न में से बहुआयामी गरीबी सूचकांक के संबंध में गलत है। निम्न में से बहुआयामी गरीब सूचकांक के संबंध में कौन सा गलत है? तो ऑप्शन ए, प्रत्येक प्रचाल को समान भार दिया गया है, ये गलत है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये बहुआयामी गरीब सूचकांक ये कौन जारी करता है? तो नीति आयोग या जारी करता है। आपकी हेडमास्टर ने पूछा गया है कि इसमें जो है निम्न स्थान पर कौन है, तो बिहार इसमें सबसे निम्न स्थान पर है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। और सबसे उच्च स्थान पर इसमें कौन है? तो केरल है। नेक्स्ट, भारत में श्रीहरिकोटा द्वीप किस राज्य के तट पर अवस्थित है? भारत में श्रीहरिकोटा द्वीप किस राज्य में अवस्थित है? तो ये आंध्र प्रदेश में है। Option B Andhra Pradesh. Next, सामान्य एलर्जनों के लिए एलर्जी किसकी अति सक्रियता से उत्पन्न होती है? एलर्जी किसकी अति सक्रियता से उत्पन्न होती है? तो ऑप्शन सी आईजीई की, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, लौह चुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर यह क्यों अस्थायी चुंबक बन जाता है? लौह चुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्यों अस्थायी चुंबक बन जाता है? तो ऑप्शन ए, सभी डोमेन चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अभिविन्यासित हो जाते हैं। तो ऑप्शन ए। नेक्स्ट, यदि किसी दर्पण की फोकस लंबाई प्लस पंद्रह है तो इसकी प्रकृति क्या है? यदि किसी दर्पण की फोकस लंबाई प्लस पंद्रह है, मैंने बताया था अगर आपका धनात्मक होगा तो क्या होता है, उत्तल दर्पण होता है, और ऋणात्मक होगा तो अवतल। इसमें प्लस है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। नेक्स्ट, वे वस्तुएं जो अपना स्वयं का प्रकाश उत्पन्न नहीं करता है क्या कहलाते हैं? वे वस्तुएं जो अपना स्वयं का प्रकाश उत्पन्न नहीं करता है उसे क्या कहा जाता है? उसे गैर दीप्त वस्तुएं कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसे ही अदीप्त वस्तु कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या गुरुत्व के कारण त्वरण के मान को प्रभावित नहीं करता है? निम्नलिखित में से क्या गुरुत्व के कारण त्वरण के मान को प्रभावित नहीं करता है? तो क्या नहीं करता है? तो द्रव्यमान, ऑप्शन बी द्रव्यमान। नेक्स्ट बढ़ते हैं, ट्यूबरक्लोसिस के विरुद्ध मुख्यतः कौन सी वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है? ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी, टीबी के विरुद्ध किस वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है? मैंने बताया था बीसीजी का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, बीसीजी, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये डीपीटी का जो टीका है किसके लिए लगता है? तो ये डिप्थीरिया यानी डिप्थीरिया के लिए लगता है। डी से आपका डिप्थीरिया, पी से आपका पर्ट्यूसिस हो गया यानी काली खांसी, और टी से क्या हो गया आपका टीटनेस, ये इसके लिए लगता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, यांत्रिक तरंगे किस प्रकार गमन करती हैं? यांत्रिक तरंगे किस प्रकार गमन करती हैं? तो यांत्रिक तरंग के लिए क्या चाहिए होता है? तो माध्यम में, में निर्वात में नहीं, ऑप्शन सी सिर्फ माध्यम में, निर्वात में नहीं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, किसी आवेशित निकाय द्वारा किसी अन्य आवेशित निकाय पर लगाए गए बल को क्या कहते हैं? किसी आवेशित निकाय द्वारा किसी अन्य निकाय पर लगाए गए बल को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन सी विद्युत स्थैतिक बल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विद्युत स्थैतिक बल। नेक्स्ट, निम्नलिखित का आईयूपीएसी नाम क्या है? दिया आपका C H two double bond C H single bond C H two single bond C H two single bond C और ट्रिपल बॉन्ड सी एच। तो इसका आईयूपीएसी नाम है option B one hexene five yne, option B. Next है, रासायनिक अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा को किस प्रकार निर्धारित किया जा सकता है? तो ऑप्शन बी दो तापों पर वेग नियतांकों का निर्धारण करके, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट, गैस की मात्रा किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? गैस की मात्रा किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? तो दाब के, ऑप्शन सी दाब। नेक्स्ट है, आवर्त सारणी की अवधि चार में निम्नलिखित में से कौन सा निष्क्रिय गैस रखा गया है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा के आर यानी क्रिप्टॉन। नेक्स्ट है, निम्न कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? कौन सा सत्य नहीं है देखते हैं। पहला है, कृत्रिम सिल्क सेलुलोज से ही उत, उत्पन्न होता, बिल्कुल सही है। जो आपका कृत्रिम सिल्क होता है ये सेलुलोज से बनता है, सही है। नायलॉन सिक्स सिक्स इलास्टोमर का एक उदाहरण है, ये गलत है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाए। बाकी प्राकृतिक रबड़ में बार बार आने वाला यूनिट आइसोप्रीन है, ठीक है। प्राकृतिक रबड़ जो है किसका बहुलक होता है? आइसोप्रीन का होता है। नेक्स्ट है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में क्या होता है? ये पूछा गया प्रश्न है हेडमास्टर में। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में क्या होता है? इसमें ऊष्मा निकलती है, जैसे आपका शोषण हो गया तो इसमें क्या होता है? ऊष्मा निकलती है, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी ऊष्मा निकलती है। नेक्स्ट है, एक्स ओ क्रोमोसोम असमानता से क्या होता है? एक्स ओ क्रोमोसोम समानता से क्या होता है? इससे क्या होता है? टर्नर सिंड्रोम, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, टर्नर सिंड्रोम। नेक्स्ट है, निम्न में कौन से जीवाणु समानता मानव की आंतों में रहते हैं? कौन से जीवाणु समानता मानव की आंत में रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एसेरिकिया कोलाई, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा है? मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा इंपॉर्टेंट है, ये कौन सा है? तो सेरिब्रम है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मनुष्य में शिशु लिंग निर्धारण किस पर निर्भर करता है? मनुष्य में शिशु निर्धारण किस पर निर्भर करता है? तो ऑप्शन सी शुक्राणु के प्रकार पर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, पुरुष में क्या होता है? तो एक्स वाई क्रोमोसोम होता है, और स्त्री में क्या होता है? तो एक्स एक्स होता है। जब यहाँ से आपका एक एक्स मिलता है, यहाँ से और यहाँ से एक एक्स मिलेगा तो आपका लड़की पैदा होगी, लेकिन यहाँ से अगर एक वाई और यहाँ से आपका क्या होता है एक एक्स, तो क्या पैदा होता है? तो लड़का पैदा होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में है? विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोथ्रोम्बिन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और विटामिन के क्या करता है? ये रक्त के थक्का बनने में सहायता प्रदान करता है। नेक्स्ट है, ऐसे जंतु को क्या कहते हैं जिसके अंदर बाह्य जीन्स प्रवेश कराई जाती है? ऐसे जंतु को क्या कहा जाता है जिसके अंदर बाह्य जीन्स को प्रवेश कराया जाता है? तो option B transgenic, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रांसजेनिक। नेक्स्ट, लौंग का तेल किससे प्राप्त होता है? लौंग का तेल किससे प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साइजिजियम एरोमेटिकम की पुष्प कलिका से, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, संवेग का सबसे निकट संबंध किससे है? संवेग का सबसे निकट संबंध किससे है? तो आवेग से, ऑप्शन बी आवेग। नेक्स्ट बढ़ते हैं, वयस्क मानव इरेथ्रोसाइट्स में क्या रहता है? वयस्क मानव इरेथ्रोसाइट में क्या रहता है? तो ना तो डीएनए ना तो आरएनए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ना तो डीएनए ना ही आरएनए, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, एक पौधों में इनमें से क्या एक बीज में परिवर्तित होता है? एक पौधे में इनमें से क्या बीज में परिवर्तित होता है? तो आपका जो बीजाणु होता है वही बीज में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, ए बी रक्त समूह में क्या होता है? ए बी रक्त समूह में क्या होता है? इसमें आपका जो है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एंटीबॉडी नहीं रहते हैं, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी इसका करेक्ट आंसर, एंटीबॉडी नहीं रहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित रोगों में से कौन रोग टाइगर मच्छरों द्वारा संचारित नहीं होता है? कौन सा रोग टाइगर मच्छरों के द्वारा संचारित नहीं होता है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जापानी एनसेफेलाइटिस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक सौर ऊर्जा कौन ग्रहण करते हैं? सर्वाधिक सौर ऊर्जा कौन ग्रहण करते हैं? तो शैवाल सर्वाधिक सौर ऊर्जा ग्रहण करते हैं, तो ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, विटामिन के बारे में कौन सा तथ्य सही नहीं है? विटामिन के बारे में कौन सा सही नहीं है? पहला है, इसका नामकरण फंक ने किया, बिल्कुल सही है। ये पाचन में सहायक होते हैं, ये गलत है। इसकी कमी रोग उत्पन्न करती है, ये सही है आपका, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पाचन में सहायक नहीं होते हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन दुनिया का सबसे बड़ा लंबा पेड़ है? दुनिया का सबसे लंबा पेड़ कौन सा है? तो रेडवुड है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्वाशियोरकोर जो होता है ये प्रोटीन की कमी से होता है। नेक्स्ट, साइटोप्लाज्म एक जली जैसा द्रव होता है, वह निम्न में मौजूद होता है। साइटोप्लाज्म ये किसमें मौजूद होता है? साइटोप्लाज्म, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केंद्रक और कोशिका भित्ति के बीच में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, भारत में ताजे जल का प्रमुख स्रोत कौन सा है? भारत में ताजे जल का प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो भूजल है, ऑप्शन ए भूजल। नेक्स्ट, आईयूसीएन रेड लिस्ट निम्न में किसकी मदद करती है? सभी को पता होगा, ऑप्शन ए पादप और पशु प्रजातियों की विश्वव्यापी संरक्षण स्थिति का आकलन करने में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, एक कोश की यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को दिया गया नाम क्या है? एक कोश की यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव को क्या कहा जाता है? तो protista, option B protista. Next है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण इनमें से कौन है? सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? तो हरे पौधे हैं, ऑप्शन ए हरे पौधे। नेक्स्ट है, उन्नीसवें एशियन गेम्स में रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की जोड़ी ने स्वर्ण पदक जीता, उनका संबंध किस खेल से है? तो टेनिस से है ये, ऑप्शन बी टेनिस। नेक्स्ट, हाल ही में किसने 2023 का हाल ही में किसे वर्ष 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिला? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइक्सियांग झांग को, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई बोर्ड के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो option B K N Shanta Kumar, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया गया था? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 अक्टूबर को, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। आप लोग लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आप लोगों के लिए वीडियो को ला पाते हैं। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो दूसरा कैमूर में स्थापित किया जाएगा, तो इसलिए ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं। पहला कहाँ पे है? तो पश्चिमी चंपारण में। कौन सा है? Valmiki tiger reserve. Next है, हाल ही में भारत और कौन सा देश अलास्का में दो सप्ताह का युद्ध खेल शुरू किया था? तो भारत और अमेरिका, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 के लिए पर्यटन मंत्रालय द्वारा पेम्बर्थी और चंदलापुर को किस राज्य में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांवों के रूप में चुना गया था? तो Telangana, option B Telangana. Next, Goa में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में बिहार महिला रग्बी टीम ने कौन सा पदक जीता इसमें? तो इसमें रजत, ऑप्शन बी रजत पदक। नेक्स्ट, हाल में भारत मंडपम नई दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन किसने किया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। ऑप्शन में नहीं है, इसलिए ऑप्शन ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, भारतीय सेना के द्वारा चाणक्य रक्षा संवाद 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? भारतीय सेना के द्वारा चाणक्य रक्षा संवाद 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो नई दिल्ली में, ऑप्शन बी नई दिल्ली। नेक्स्ट, बिहार के किस जिले की बेटी रोशनी परवीन का चयन जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित होने वाले विश्व युवा सम्मेलन 2023 के भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Kishanganj, option A important है ये। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बिहार स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के कितने जिला अस्पतालों को मॉडल अस्पताल के रूप में तब्दील किया है जिसका उद्घाटन हाल ही में किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये कौन कौन से जिले हैं तो ध्यान रखिएगा, अररिया, मोतिहारी, सीतामढ़ी, औरंगाबाद, मधुबनी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके आगे रीजनिंग के प्रश्न है, इसका पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से ले लीजिएगा। और ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.